Hello students, Aadhar Study की ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत है। स्टूडेंट्स, हमने लास्ट क्लास में गति तथा गति के प्रकारों पर क्वेश्चन देखे थे। क्वेश्चन अच्छे थे, आप लोगों की एग्जाम के लिए बहुत उपयोगी हो गए, मैं ऐसे मानता हूँ। अब आज जो अपन पढ़ने वाले हैं वो उसी क्लास को थोड़ा आगे बढ़ाने वाले, क्योंकि कुछ और भी क्वेश्चन मैंने बनाए थे जो कल की क्लास में, पिछली क्लास में कंप्लीट नहीं हुए थे, आज हम उनको पूरा करने वाले हैं। ठीक है, तो आज की क्लास का अपना पहला क्वेश्चन है कि 20 मीटर त्रिज्या के वृत्ताकार मार्ग पर, देखो एक वृत्ताकार मार्ग है, ठीक है, और 20 मीटर त्रिज्या का है, तो दूरी व विस्थापन क्या होगा? हमें क्या ज्ञात करना है बच्चों? दूरी व विस्थापन। तो मान लो एक वृत्त, यह वृत्ताकार मार्ग है और इसकी त्रिज्या कितनी है? इसकी त्रिज्या है 20 मीटर, 20 मीटर में दे रखी है, 20 मीटर इसकी त्रिज्या है। अब आगे हमें क्या दिया है? दूरी और विस्थापन ज्ञात करो। कब? आधे चक्कर में। ध्यान रखना क्या कहा है, आधे चक्कर में। मान लो कोई व्यक्ति जो है वो यहां से चलकर, कोई व्यक्ति जो है बच्चों यहां से चलकर और इस तरीके से आधा चक्कर पूरा कर लेता है, ठीक है, यानी ये इसका प्रारंभिक बिंदु हो गया, ये अंतिम बिंदु हो गया। तो ऐसी स्थिति में उसके द्वारा तय की गई दूरी ये आधी परिधि के बराबर होगी। सिंपल सी बात है। तो पहले तो दूरी ज्ञात कर लेते हैं, पहले तो हम दूरी की गणना कर लेते हैं। तो देखो दूरी का फॉर्मूला क्या आएगा, दूरी क्या आएगी, ये चली गई दूरी। अब हमें पता है कि वृत्ता, वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर, ये वृत्त की परिधि होती है, लेकिन चक्कर आधा ही किया गया है तो इसका हम क्या कर लेंगे, आधा। तो इधर ये दो से तो दो कैंसिल हो जाएगा। अब पाई का मान आप लोगों को पता है कितना होता है, बाईस बटे सात इंटू आर का मान कितना दे रखा है, इक्कीस मीटर त्रिज्या दे रखी है, तो इक्कीस ये हो गया। सात से इसको काटेंगे तीन बार, तीन बार काटेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स मीटर। ये तो हो गई इसकी दूरी, सिंपल सा, ठीक है। अब देखो 66 के भी दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन है तो हमें विस्थापन भी ज्ञात करना पड़ेगा। देखो बच्चों विस्थापन क्या होता है, विस्थापन होता है प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के मध्य की जो सीधी दूरी है वो किस में आएगा, विस्थापन। अब ये सीधी दूरी अगर देखेंगे ए से बी तक तो आप लोगों को पता है क्या होगा, ये ये इस वृत्त का व्यास हो जाएगा, ठीक है। तो विस्थापन क्या हो जाएगा, यहाँ पर विस्थापन जो हो जाएगा वो हो जाएगा दो इंटू आर, व्यास हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टी फोर, सॉरी फोर्टी फोर नहीं आएगा, ये आएगा कितना, फोर्टी टू मीटर।
ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा अपना द। बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में मिल सकते हैं। ठीक है, इसी प्रकार से देखो अगला अपना जो क्वेश्चन है वो क्या है, वाहन का स्पीडोमीटर। स्पीडोमीटर क्या होता है, जो वाहन, जो भी अपन वाहन चलाते हैं, चाहे बाइक मान लो चाहे फोर व्हीलर मान लो, उसकी जो स्पीड बताने वाला जो मीटर होता है उसी को अपन स्पीडोमीटर कहते हैं। तो ये किसका मान दर्शाता है, कौन सा मान दर्शाता है, क्या ये औसत चाल दर्शाता है, औसत वेग दर्शाता है? तो सबसे पहले ध्यान रखना वो चाल दर्शाता है। नाम ही स्पीडोमीटर, स्पीड का मतलब चाल होता है। ठीक है, वेग अगर होता तो उसको वेलोसिटी मीटर कहते हैं, वेलोसिटी मीटर नहीं है वो स्पीड मीटर है, यानी स्पीड को बताता है पहली बात। तो वेग तो होगा नहीं, वेग और विस्थापन तो हो नहीं सकता। ठीक है, नेक्स्ट है औसत चाल या चाल। तो औसत चाल का मतलब क्या होता है, देखो बच्चों मैं समझाता हूँ। जैसे मान लो आप लोग एक जगह से दूसरी जगह तक गए, जैसे मान लो जयपुर से आप दिल्ली गए, तो जयपुर से दिल्ली के बीच में तय की गई कुल दूरी और दूरी तय करने में लगा समय, उसको अगर हम सोल्व करेंगे, देखो आप लोगों ने चाल का एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। चाल का एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है। अगर दूरी में चाल, दूरी में समय का भाग दोगे, किसमें, दूरी में अगर समय का भाग दोगे तो चाल आएगी। लेकिन इससे ध्यान रखना, इससे औसत चाल आती है। तय की गई कुल दूरी और दूरी को तय करने में लगा समय का अनुपात क्या होता है, औसत होता है। इसमें हमें यह नहीं पता होता कि थोड़ी देर बाद में चाल क्या आती है। जैसे मान लो आप अपने घर से निकले, घर से निकल के गली में चल रहे हो तो 20 की स्पीड से चल रहे हो, फिर हाईवे पर चले तो 100 की स्पीड से चल गए, तो ये 20 की स्पीड 100 की स्पीड ये नहीं आती है इस फॉर्मूले से। इससे क्या आएगी, औसत आएगा कि यहाँ से वहाँ तक की औसत चाल क्या है। ठीक है, एक ही मान आएगा। लेकिन स्पीडोमीटर ये थोड़ी बताता है आपने स्पीड बढ़ाई मीटर में स्पीड ज़्यादा जाएगी, ब्रेक लगाया स्पीड कम आ जाएगी, यानी वहाँ पर औसत चाल नहीं होती है। वाहन का जो स्पीड मीटर होता है ध्यान रखना, उसमें औसत चाल नहीं होती है, उसमें ताक्षणिक चाल होती है। उस समय पर क्या चाल है वो होती है, जब अपन चला रहे हैं वाहन उस समय पर क्या चाल है वो बताता है स्पीड मीटर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, इसका सही आंसर क्या होगा, चाल, चाल या ताक्षणिक चाल। ठीक है, ऐसे देखो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा कथन असत्य है। असत्य पूछा है, किसके बारे में पूछा है, चाल वेग से अधिक व बराबर हो सकती है। चाल जो है वो वेग से क्या हो सकती है, अधिक व बराबर हो सकती है। चाल वेग से सदैव अधिक होती है, चाल सदैव धनात्मक होती है और वेग ऋणात्मक हो सकता है। ठीक है, तो देखो चाल का फॉर्मूला सिंपल सा क्या होता है, अभी भी मैंने लिखा था, चाल बराबर क्या होता है बच्चों, ये होता है दूरी बटा समय। चाल क्या होता है, दूरी बटा समय। और वेग का फॉर्मूला जो बेसिक फॉर्मूला है वो क्या होता है, विस्थापन विस्थापन बटा समय। अब बच्चों देखो, कल की क्लास में मैंने दूरी और विस्थापन के मध्य संबंध बताया था, जिसमें दूरी और विस्थापन के मध्य मैंने संबंध बताया था। क्या था? मैंने बताया था कि जो दूरी होती है, क्या जो दूरी होती है वो या तो विस्थापन से ज्यादा होती है या बराबर हो सकती है, ठीक है, कम कभी भी नहीं हो सकती। ये कल मैंने एक संबंध बताया था, तो इसी संबंध का उपयोग यहाँ कर लेंगे कि दूरी ज्यादा हो सकती है या बराबर हो सकती है। तो देखो, अगर दूरी और विस्थापन जो है अगर बराबर होंगे तो चाल और वेग भी बराबर हो जाएंगे, ठीक है, और अगर दूरी ज्यादा होगी तो चाल अधिक हो जाएगी। तो पहला ऑप्शन सही है अपना। दूसरा देखो, चाल वेग से सदैव अधिक होती है, चाल वेग से सदैव अधिक नहीं हो सकती, ये ऑप्शन गलत है इसका, ठीक है। क्यों गलत है? देखो, अगर मान लो बराबर भी तो हो सकती है, दूरी और विस्थापन बराबर भी तो हो सकते हैं। अगर दूरी यहाँ पर और यहाँ पर विस्थापन बराबर होंगे तो चाल और वेग भी बराबर हो जाएंगे, तो सदैव वाली कंडीशन नहीं लगेगी यहाँ पर, ध्यान रखना, सदैव वाली कंडीशन नहीं लगेगी। हाँ, चाल जो है वो वेग से ज्यादा हो सकती है, लेकिन सदैव नहीं, हमेशा नहीं, ठीक है। तो ये इसका ऑप्शन गलत दे रखा है। चाल सदैव धनात्मक होती है, क्यों? क्योंकि दूरी सदैव धनात्मक है तो चाल भी धनात्मक होगी, और वेग ऋणात्मक हो सकता है, कहा है कि हो सकता है, जरूरी नहीं है, हो सकता है, हो सकता है मतलब विस्थापन माइनस में हो सकता है तो वेग भी माइनस में हो सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि चाल वेग से सदैव अधिक नहीं होती है, कभी भी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, बराबर भी हो सकती है, लेकिन ये ध्यान रखना कि चाल वेग से कम कभी भी नहीं होती है, ये विशेष ध्यान रखना। इधर मैं लिख भी देता हूं, चाल वेग से कम नहीं होती है, ये ध्यान रखना आप लोग, चाल वेग से, चाल वेग से कम नहीं होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, तो बच्चों ये क्वेश्चन है, आप लोग एक बार ट्राई करो कि जैसे वीडियो को पॉज करो और इसका आंसर देने की कोशिश करो कि क्या इसका आंसर होगा, फिर मैं समझा ही रहा हूँ इसको। तो देखो क्वेश्चन क्या है कि किसी फुटबॉल को, कोई फुटबॉल है उसको ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर ऊपर की दिशा में यू वेग से फेंका जाए। मान लो कोई फुटबॉल है, कोई भी गेंद है, उसको क्या करे, ऊपर की ओर फेंके सीधा, मतलब इस तरीके से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर सीधा फेंका जाए, तो फुटबॉल का उच्चतम बिंदु पर वेग क्या होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर आप लोग पत्थर को देख लो, पत्थर को सीधा फेंकेंगे तो अधिकतम टॉप पर, जैसे मान लो ये पत्थर है, इसको मैं ऊपर फेंक रहा हूं तो ये ऐसे जाके ऐसे आके गिरेगा। तो ये बात की गई है कि इस जगह पर इसका वेग क्या होगा। तो हमें पता है कि इस जगह पर इस तरीके से जाके रुक के वापस आता है, यानी यहाँ पर जो वेग होता है वो क्या होता है बच्चों, जीरो। तो इसका वेग क्या होगा, जीरो होगा उच्चतम बिंदु पर, ठीक है। देखो बच्चों ये जो क्वेश्चन है, अपनी जो ये कल मैं बात कर रहा था कि टेलीग्राम पर pdf अगर आप लोगों को चाहिए तो ज्वाइन कर लेना। मैं भी, भी कह रहा हूँ अगर आप लोगों को इन क्वेश्चंस की अगर pdf चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अभी मैंने pdf नहीं डाली है, क्यों नहीं डाली है? क्योंकि कल के कुछ क्वेश्चन थे, कुछ क्वेश्चन ये आज की क्लास के हैं और शायद एक क्लास और होगी जिस पर, जिसमें अपन गति और गति के प्रकारों से संबंधित क्वेश्चन करेंगे। क्यों? क्योंकि थोड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं इससे, तो मैंने इस पर अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन बनाए हैं जो अपन अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो जैसे अपनी तीनों क्लासें पूरी हो जाएगी तो मैं ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए टेलीग्राम पर डाल दूंगा। तो आप लोगों को अगर, अगर telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसे एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना, ठीक है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप लोग टेलीग्राम में सर्च कर सकते हो Aadhar Study से, वहां पे मिल जाएगा आप लोगों को। ऐसे देखो बच्चों, अगला क्वेश्चन है कि क्षितिज रूप में उड़ रहे एक वायुयान से एक गोले को गिराया जाता है। मान लो ये एक वायुयान है, ठीक है, ये क्या है, एक वायुयान है जो इस तरफ उड़ रहा है, ऐसे मान लो। अब क्या होता है, इससे एक गोले को गिराया जाता है तो गोले का मार्ग कैसा होगा? मतलब मान लो इससे क्या करे, एक गोला गिराया जाए यहां पर, तो ये गोले का मार्ग कैसा होगा, ठीक है, इस तरीके से गोला आके गिरेगा। अब अक्सर बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, कुछ बच्चे बताते हैं कि सीधा आके गिरेगा, सरल देखिए, तो सरल देखिए बिल्कुल भी नहीं होगा, ध्यान रखना। दूसरा, वृत्ताकार भी सोचते हैं कि यहाँ से ऐसे आके गिरेगा तो ये वृत्त के जैसा बनेगा, वृत्त की परिधि का एक टुकड़ा बनेगा, तो इसका मार्ग वृत्ताकार भी नहीं होगा, ये भी आप लोग ध्यान रखना। बच्चों ध्यान रखना, ये क्वेश्चन कंफ्यूज करने वाला है इसलिए मैं लेके आया हूँ। तो इसका जो पथ होगा वो कैसा होगा, परवलयाकार होगा। अब आप लोग कहोगे सर ये परवलय क्या होता है, तो ध्यान रखना एकदम जो ऐसे गोल होता है वो तो वृत्त हो गया, इस तरीके से बनता है वो दीर्घवृत्त होता है। वो क्या होता है, दीर्घवृत्त। और अगर मान लो ये कोना ज्यादा हो, इस तरीके से मान लो ऐसे हो, तो इस आकृति को परवलय कहते हैं। अब देखो एक ऑप्शन और है अति परवलय। अगर ये कोना और भी ज्यादा हो इस तरीके से, कोना नहीं बनेगा यहाँ पे, ऐसे मान लो आप लोग, इसको अति परवलय कहते हैं। तो ये ऑप्शन आप लोग ध्यान रखना। तो अपन किसी भी पत्थर को क्षितिज में फेंकते हैं, जैसे गेंद को अपन फेंकते हैं, ठीक है, गेंद को अगर ऐसे फेंकेंगे तो इसका पथ कैसा होगा, परवलयाकार होगा, ध्यान रखना वृत्ताकार नहीं होगा। मान लो मैं किसी गेंद को इस तरफ फेंकूं, ये गेंद है इस तरफ फेंकूं, तो ये गेंद ऐसे जाके ऐसे गिरेगी, तो इसका पथ जो आएगा वो ध्यान रखना परवलयाकार होगा, ठीक है, वृत्ताकार नहीं होता है। और सेम वही कंडीशन इस वाले क्वेश्चन में भी लगेगी। तो अगर कोई वायुयान जो है चल रहा है और चलते हुए उसने गोला गिराया, तो उस गोले का पथ कैसा होगा बच्चों, परवलयाकार होगा। कंफ्यूजन ये कभी भी मत रखना कि सरल रेखीय होगा कि पत्थर ऐसे सीधा के गिर जाए, ऐसे कभी भी नहीं आएगा। वृत्ताकार मार्ग भी नहीं होता, ये परवलयाकार होता है। ऐसे देखो अगला क्वेश्चन है कि एक समान वृत्तीय गति वाले किसी कण के लिए निम्न में से अशुद्ध कथन, अशुद्ध मतलब गलत कथन का हमें चुनाव करना है। देखो ऑप्शन को ध्यान से पढ़ो कि कण के वेग का परिमाण नियत रहता है। कब? जब कोई पिंड कैसी गति कर रहा है, एक समान वृत्तीय गति। ध्यान रखना मैं क्या कह रहा हूँ, पिंड कैसी गति कर रहा है, एक समान अगर वृत्तीय गति कर रहा है तो कण के वेग का परिमाण कैसा होगा, नियत होगा। ऑप्शन में दिया एक तो। दूसरा है कण का वेग त्रिज्या सदिश के लंबवत बना रहता है, कण की दिशा, त्वरण की दिशा परिवर्तित होती रहती है और त्वरण शून्य रहता है। देखो अगर मान लो जैसे पृथ्वी सूर्य मान लो, ये सूर्य है और इसके चारों ओर मान लो ये पृथ्वी जो है वो इस तरीके से चक्कर काट रही है, आया समझ में, इस तरफ गति कर रही है, ये सूर्य मान लो। अब क्या हो रहा है बच्चों, इसमें कहा है कि कण का वेग का परिमाण नियत रहता है। एक समान वृत्तीय गति है तो वेग का परिमाण, परिमाण यानी दिशा की बात नहीं कर रहे, केवल आंशिक मान की बात कर रहे हैं कि जैसे मान लो ये पिंड गति कर रहा है 20, मान लो एग्जाम्पल के लिए 20 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, 20 मीटर प्रति सेकंड यानी अपन इस 20 की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये सही है, मतलब सही होने का मतलब ये गलत नहीं है, ठीक है, ये गलत नहीं है। नेक्स्ट, कण का वेग त्रिज्या सदिश के सदैव लंबवत बना रहता है, बिल्कुल सही बात है। जैसे मान लो इस जगह पर मैं वेग की दिशा देखूं तो ऐसे देखूंगा, अगर मान लो इस जगह पर वेग की दिशा देखूं तो इस तरफ देखूंगा और इसकी त्रिज्या देखो इस तरफ है तो त्रिज्या सदिश इस तरफ होगा, तो इन दोनों के मध्य कोण कितना बनेगा, 90 डिग्री। मान लो पिंड यहाँ पहुंच गया तो यहाँ पर ये तो हो गया वेग और ये हो गया त्रिज्या सदिश, यानी ये कोण कितना है 90 डिग्री, यानी त्रिज्या और वेग सदिश दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है त्वरण की दिशा परिवर्तित होती रहती है, बिल्कुल सही है। देखो त्वरण कोई भी, मैंने बताया आप लोगों को क्लास जब अपन ने वृत्ताकार गति पढ़ी थी तो मैंने अच्छे से समझाया कि कोई पिंड वृत्ताकार गति करता है तो उसमें सदैव अभिकेंद्रीय त्वरण होता है, जो हमेशा किधर होता है, केंद्र की ओर होता है। सदैव क्या होगा, अभिकेंद्रीय त्वरण किधर होगा, केंद्र की ओर। यानी पिंड यहाँ पर है तो त्वरण इस तरफ, पिंड यहाँ पर है तो त्वरण इस तरफ, त्रिज्या सदिश के अनुदिश अगर पिंड यहाँ पर है तो त्वरण इस तरफ। देखो त्वरण हमेशा केंद्र की ओर है, इसलिए इसे क्या कहेंगे, अभिकेंद्रीय त्वरण। अब देखो ये दिशा, ये दिशा, ये दिशा, ये दिशाएं अलग अलग हैं, ये ये वाली दिशा इस तरफ है, ये दिशा इस तरफ है, ये दिशा इस तरफ है, दिशा सदैव परिवर्तित होती रहती है, ये भी सही है। त्वरण शून्य होता है, ये नहीं, त्वरण कभी भी शून्य नहीं होता है, त्वरण का कुछ ना कुछ मान जरूर आएगा। अगर पिंड में वृत्ताकार गति में त्वरण नहीं होगा तो वृत्ताकार गति ही नहीं हो सकती। ये मैंने अच्छे से समझाया आप लोगों, आप लोग जो है एक बार इन क्लासों को जरूर देखना जो गति के प्रकार से संबंधित है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा कौन सा, त्वरण शून्य रहता है, शून्य कभी नहीं होता है, ये अशुद्ध कथन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किसी एक विमीय वृत्तीय गति, किसी एक समान, सॉरी, एक समान वृत्तीय गति, एक समान वृत्तीय गति यानी वेग का परिमाण नियत और पिंड वृत्ताकार गति कर रहा है। वेग सदिश व त्वरण सदिश किस रूप में संबंधित होते हैं? देखो ये आप लोग खुद करोगे या आप लोगों के लिए दे रहा हूं, आप लोग, क्योंकि मैंने अभी लास्ट क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में मैंने ये समझाया है, ठीक है, इस क्वेश्चन में समझाया, तो इसका क्वेश्चन का आंसर आप लोग देने की कोशिश करना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जड़त्व शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया? जड़त्व जो शब्द है वो सबसे पहले किसने बताया था? तो ध्यान रखना, मैंने क्लासों में समझाया आप लोगों को, गति के नियम जो पढ़े थे उसमें अच्छे से समझाया है कि जो गति के बारे में सबसे पहले बात की थी वो अरस्तु ने की थी, ठीक है। फिर क्या किया, अरस्तु की बात गलत लगी किसको, गैलीलियो को, और गैलीलियो ने उसको सुधार के एक नियम दिया था जिसे जड़त्व का नियम कहा था। जिसे क्या कहा था, जड़त्व का नियम। तो सबसे पहले ये गैलीलियो ने बात की थी, जड़त्व शब्द जो है वो गैलीलियो ने दिया था। फिर गैलीलियो के अध्ययन को और ज्यादा विस्तृत रूप में न्यूटन ने बनाया था और न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए थे। आया समझ में? तो जड़त्व शब्द गैलीलियो के द्वारा दिया गया है। ऐसे अगला क्वेश्चन है कि जड़त्व किसी पिंड का वह गुण है जिसके कारण पिंड, जड़त्व के कारण क्या होता है? अब जड़त्व का क्वेश्चन है तो थोड़ी बात भी कर लेते हैं। जड़त्व किसी पिंड का वो गुण है जिसके कारण क्या होता है। तो देखो मैंने जड़त्व में क्या समझाया था कि जड़त्व पिंड का ऐसा गुण होता है जिसके कारण पिंड अगर स्थिर है, रुका हुआ है, तो वो रुका हुआ बना रहता है, अगर गति कर रहा है तो समान दिशा में नियत वेग से गति करता रहता है। कब तक? जब तक कि उसको बल नहीं लगाया जाए, उस पर बाह्य बल आरोपित नहीं किया जाए तब तक। तो देखो अपनी विरामावस्था को परिवर्तित करने में समर्थ नहीं होता, ठीक है, सही बात है। अपनी एक समान गति की अवस्था को परिवर्तित करने में समर्थ नहीं होता। अभी यही भी बताया मैंने कि एक समान, एक सीधी दिशा में चल रहा है तो सीधी दिशा में ही चलेगा पिंड, यानी एक समान गति की अवस्था को भी नहीं परिवर्तित कर सकता। अपनी गति की दिशा को परिवर्तित करने में दिशा भी नहीं बदल सकती, क्योंकि अगर दिशा बदल गई, दिशा बदल गई तो वेग बदल जाएगा, वेग बदल जाएगा तो बल आरोपित हो जाएगा, ठीक है, तो ये भी सही है। तो इसमें हमें पूछा था कि जड़त्व किसी पिंड का वह गुण है जिसके कारण वह, हाँ, अपनी विरामावस्था या एक समान गति की स्थिति को परिवर्तित करने में, इसको पूरा मैं लिख देता हूं, पूरा नहीं लिखा हुआ है, गति की स्थिति को परिवर्तित करने में असमर्थ होता है। तो ध्यान रखना, देखो क्वेश्चन बहुत अच्छे से बनाया है मैंने, इसमें देखो विरामावस्था की भी बात की, केवल विरामावस्था की बात की, यहाँ पर केवल गति की बात की, यहाँ केवल दिशा की बात की, ठीक है। तीनों सही है ये, लेकिन तीनों एक साथ भी होते हैं, तीनों के तीनों पॉइंट सही हैं, इसलिए अपना ऑप्शन द इसमें सही होगा, क्योंकि विरामावस्था और एक समान गति की स्थिति को परिवर्तित करने में असमर्थ होता है। आया समझ में? तो इसमें एक समान गति में दिशा भी आ जाएगी, विरामावस्था भी आ गई और परिमाण तो आ ही गया है इसमें, ठीक है। तो इसका ऑप्शन द सही होगा। ये सारे ऑप्शन, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन अगर सारे ऐसे सही आ जाए तो आप लोग देखना कि इसमें ज़्यादा सही कौन सा है, क्योंकि इसमें केवल विरामावस्था की बात की इसलिए ये नहीं हो सकता, इसमें केवल गति की बात की इसलिए ये नहीं हो सकता, इसमें केवल दिशा की बात की ये नहीं हो सकता, सारे एक साथ होंगे और सारे एक साथ द ऑप्शन में हमें मिल रहे हैं। ऐसे देखो अगला क्वेश्चन है कि एक गेंद एक समान स्थानांतरित गति से जा रही है, तो इसका अर्थ क्या है? एक गेंद जो है एक समान गति से एक समान स्थानांतरित गति कर रही है, ठीक है। तो पथ सरल रेखा या वृत्तीय हो सकता है तथा गेंद एक समान चाल से जाती है। गेंद सभी भागों का वेग समान तथा नियत होता है। गेंद समान रूप से संकरण करती है और यह विरामावस्था में है। तो आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन भी मैं आप लोगों के लिए छोड़ता हूँ, आप लोग जो है इस क्वेश्चन को फिर से ट्राई करना, समझना देखिए, और मुझे इसका जो आंसर है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना, जिससे आप लोगों को मुझे भी पता रहेगा कि आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही है नहीं चल रही है, ठीक है। और अगर आप लोग क्वेश्चन अगर पढ़ रहे हो तो आप लोगों को समझ में तो आ गया होगा कि क्वेश्चन जो है है तो आसान, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, लेकिन इसमें थोड़ा सा सोचने की आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अगर आप लोगों ने रटा है तो शायद ये क्वेश्चन आप लोगों से नहीं होंगे, अगर आप लोगों ने अच्छे से समझा है तो आसानी से आप लोग इनको हल कर सकते हो, ठीक है बच्चों। तो ये आज क्लास थी, आज अपने क्वेश्चन और हैं वो अपन अगली क्लास में करेंगे, फिर इनकी pdf मैं telegram पर आप लोगों के लिए डाल दूंगा, ठीक है। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है, क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।